हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का टॉपिक सेवन पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे भारतीय सामंतवाद किस प्रकार का था। ठीक है, भारत के इतिहास में सामंतवाद जो पढ़ा जाता है वो किस प्रकार का है और यूरोपीय सामंतवाद से क्या यह अलग है। ठीक है, और दूसरी चीज़ ये, कई सारे इतिहासकारों ने भारतीय सामंतवाद को मानने से इनकार किया। वो मानते हैं कि भारत के अंदर में सामंतवाद जैसी व्यवस्था थी ही नहीं। तो इसके बारे में डिस्कस करेंगे। टॉपिक बहुत ज़्यादा विवादास्पद है और बहुत इंटरेस्टिंग भी नॉलेजफुल टॉपिक है और अक्सर MA History MHI-06 के Exam में ये टॉपिक पूछा भी जाता है, क्वेश्चन पेपर में आ भी जाता है। तो इसको हम डिटेल में समझेंगे। अगर किसी भी स्टूडेंट को समझ में ना आए तो रिक्वेस्ट ये रहेगी आप सभी स्टूडेंट से कि डिस्क्रिप्शन में जाइए वीडियो के, वहाँ पे सभी social media platform के लिंक दिए हुए हैं, डायरेक्टली मुझसे कांटेक्ट करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं या फिर कमेंट करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और समझते हैं सामंतवाद Feudalism होता क्या है। सबसे पहले दोस्तों मैं बात करूँ तो सामंतवाद का उदय मेनली यूरोप के अंदर में देखने के लिए मिलता है। इसका टाइम पीरियड 600 ईसा से लेकर 1500 ईसा के बीच का माना जाता है। और सामंतवाद का जो शब्द का उदय हुआ वो जर्मनी के शब्द फ्यूड से बना हुआ है। ठीक है, जर्मन शब्द फ्यूड से बना हुआ है और फ्यूड का मतलब क्या होता है तो भूमि का टुकड़ा, एक छोटा सा भूमि के टुकड़े को हम फ्यूड कहते हैं, सामंतवाद कहते हैं हिंदी के अंदर में। ठीक है, इसका जो सामंतवाद का विस्तार हुआ यूरोप में हुआ, जिसके अंदर में प्रमुख देश के तौर पे फ्रांस, ब्रिटेन, इंग्लैंड, दक्षिण इटली, ये सारी जगह आते हैं जहाँ पे राजशाही व्यवस्था थी, वहाँ पे इसका जन्म होता है। ठीक है, अब देखो भारत के संदर्भ में अगर मैं सामंतवाद कहूँ कि सामंतवाद भारत के संदर्भ में क्या है, तो भारत के संदर्भ में सामंतवाद का डेफिनेशन होता है भूमि का ऐसा भाग जो सेवा के करने के बदले दिया गया हो और उस पर कुछ शर्तें लागू की गई हो स्वामी के द्वारा, जो जमीन का मालिक था उसके द्वारा। ठीक है, और जिसको दिया गया है वो व्यक्ति आगे चल के सामंत कहलाता है। ठीक है, खेती करने का मेन पर्पस होता है कि खेती करने के लिए दिया गया। ठीक है, सिंपल सी बात है। सपोज करो मैं राजा हूँ, ठीक है, स्वामी हूँ जमीन का, मेरे पास बहुत सारी जमीन है, मैंने सोचा कि यार मुझे दान करना है या किसी को कुछ, किसी ने मदद करी मेरी, ठीक है, मुझे लगा कि अब मुझे देना चाहिए उसको ज़मीन, तो मैंने ज़मीन दे दिया। ठीक है, ज़मीन देने के बाद क्या हुआ कि मैंने उसके ऊपर कुछ शर्तें लगाई कि ये शर्तें हैं, आप इस ज़मीन को ले लो, उस ज़मीन का आप जो मर्जी करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मेनली पर्पस होता था खेती करना, चाहे आप खुद करो चाहे किसी से करवाओ, कोई इशू नहीं है, बट जो मेरी शर्तें हैं वो आप मानोगे। शर्तें किस प्रकार की होती थी उसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस करते हैं भारतीय संदर्भ में। ठीक है, अब सपोज करो कोई राजा है, ठीक है, यहाँ पे कोई राजा है, ठीक है, और उसके पास बहुत बड़ी ज़मीन है, इस तरह से मान लो बहुत बड़ा राज्य है, ठीक है, उसके पास क्या है, राज्य है, ऐसे मान लो। अब इस राज्य पे राजा का जो घर है वो इस सेंटर में है, यहाँ पर उसका राज्य है, राजधानी है, वो यहाँ पर रहता है। यहाँ से उसके पास जितनी भी सेना है ना, वो ज़्यादा से ज़्यादा इतने एरिया को अपना कवर कर पाता है, अपने सुरक्षित कर पाता है, पर राज्य तो इतना बड़ा है, वो सबको कवर कैसे करे वो सुरक्षित। तो राजा ने क्या किया कि इस एरिए को एक व्यक्ति को दे दिया, कि भाई उस व्यक्ति को बोला कि देखो राजा तो मैं ही हूँ, जो भी फैसला लेना है मैं ही लूंगा, पर ये पूरा एरिया का जिम्मेदारी आपके ऊपर में है, आप क्या करोगे यहाँ पर टैक्स वैक्स वसूल करके मुझे दोगे, ठीक है। ज़मीन भी सारा मैंने आपको दे दिया, चलो मुझे नहीं चाहिए ज़मीन वमीन यार, सब कुछ तेरा है, जरूरत पड़ने पे मैं इसका यूज़ करूँगा, ठीक है, सब कुछ तेरा है, जरूरत पड़ने पे मैं यूज़ करूँगा, अगर मुझे किसी तरह की सहायता चाहिए होगी आप दोगे। सहायता किस प्रकार की, कभी कई बार अगर सैन्य सहायता चाहिए होगी तो आप मुझे दोगे, ठीक है, अगर सैनिक सहायता चाहिए होगी तो आप मुझे दोगे, ठीक है, आर्थिक सहायता चाहिए होगा तो आप मुझे दोगे। तो इस तरह की शर्तों के साथ में राजा उसे एग्री करता है और राजा उसको डील दे देता है कि चलो आप इस तरह की ज़मीन का आप इधर रखवाली करोगे। इसी तरीके से इस साइड का भी एक बंदे को दे देता है, इस साइड का भी एक बंदे को दे देता है, इस साइड का भी एक बंदे को दे देता है। तो राजा ने टोटल चार सामंतों का उदय करवाया, ठीक है। खुद तो इतनी ज़मीन पे वो नज़र रख ही रहा है, पर अब वो सब जगह तो जा नहीं सकता, तो उसके लिए क्या किया उसने ए बी सी डी करके चार अलग अलग सामंतों का उदय करवा दिया जो उसकी ज़मीन की रक्षा करेंगे, पर वो खुद राजा नहीं है, वो राजा के अधीन में रह के उस ज़मीन की रक्षा करेंगे, ठीक है। और साथ साथ में राजा ने उसे पावर दिया कि आप क्या कर सकते हो, सैनिक रख सकते हो। भाई अब अगर आप रक्षा कर रहे हो तो आप अकेले तो लड़ोगे नहीं ना, अगर मान लो कोई आपके ऊपर हमला कर दिया तो क्या करा जाएगा, तो आप अपने सैनिक से उसको संभाल सकते हो, ठीक है। और इसका मेन पर्पस क्या होता था, अपनी सीमाओं को सुरक्षित बनाने के लिए इस कदम को उठाया जाने लगा राजाओं के द्वारा, जो सामंत व्यवस्था के तौर पर भारत के अंदर में जाना गया, जो यूरोपीय व्यवस्था से काफ़ी हद तक सिमिलर था, सेम था। पर कई सारे इतिहासकार आते हैं, उनके बीच में मतभेद है, वो नहीं मानते कि सामंतवादी व्यवस्था था और वो अलग अलग चीज़ों को लेकर वाद विवाद करते हैं, उसको हम आगे देखेंगे। यहाँ पे हम पढ़ते हैं आगे, डी डी कोसाम्बी करके एक इतिहासकार है, ठीक है, भारतीय इतिहासकार डी डी कोसाम्बी, ठीक है। यहाँ पे कोसाम्बी की क्या कहते हैं कि उनको, उनके द्वारा एक बुक लिखी गई कि इन, इन इंट्रोडक्शन, ठीक है, in introduction to the study of Indian history करके बुक लिखी गई। कब लिखी गई, तो उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आता है ये बुक, ठीक है। बुक का नाम क्या है कि एन, सॉरी मैंने इन बोला था शुरुआत में, हैगा an introduction to the study of Indian history करके ऐसा बुक नाम लिखा गया। इसके अंदर में उन्होंने क्या बोला कि सामंतवाद दो तरह का होता है, एक तो ऊपरी सामंतवाद, एक होता है नीचे से सामंतवाद, एक ऊपर से सामंतवाद, एक बार नीचे से सामंतवाद। ये सिमिलर भाषा में ये है, सिंपल भाषा में अगर मैं समझाऊं ना, बोलचाल की भाषा में, तो उसको ये बोलते हैं ऊपर से सामंतवाद, नीचे से सामंतवाद। अब बोलोगे सर ये तो बड़ा अजीब सा लग रहा है, मुझे समझ में भी नहीं आ रहा, ऊपर से सामंतवाद नीचे से सामंतवाद क्या है। अब इसको अगर मैं हिस्ट्री के लैंग्वेज में समझाऊं तो ऊर्ध्वगामी और अवेधगामी करके ना, अवोधगामी करके ये दो वर्ड बनते हैं, ऊपर से सामंतवाद और नीचे से सामंतवाद। अब देखो ऊपर से सामंतवाद क्या है, अब इसको समझो। अगर एक राजा के द्वारा, एक राजा के द्वारा ये चीज़ें दी गई, इस तरह से व्यवस्था चली, तो ये ऊपर से सामंतवाद कहलाता है, मतलब ऊपर के द्वारा ये चला। पर कई बार क्या हुआ, जो छोटे-छोटे जो वो लोग थे ना, महाजन थे, वो भी इस तरह की व्यवस्था करने लगे, ठीक है, वो भी क्या करने लगे, भूमि अनुदान के तौर पे देने लगे, ठीक है। और एक तरह से पूरे भारत के अंदर में भूमि अनुदान की व्यवस्था चली गई थी, ठीक है, प्रचलन में आ गया था भूमि अनुदान।
भूमि अनुदान क्या होता है? जमीन का दान करना, और भूमि अनुदान से ही सामंतों का उदय होने लगा, ठीक है। तो नीचे से जो दान किया जाने लगा ना, तो वो भूमि अनुदान, ठीक है। तो यहाँ पे दो तरह की सामंतवाद की चर्चा की जाती है, एक तो ऊपर से सामंतवाद जो राजा के थ्रू दी जाती है, और नीचे से सामंतवाद जो नए नए उभर रहे थे ना जमींदार, वो भी अनुदान करने लगे, ठीक है। तो वो नीचे से सामंतवाद कहलाया। तो दो तरह का सामंतवाद यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। डी डी कोसाम्बी इसके ऊपर में जिक्र करते हैं। साथ साथ में कहते हैं कि सामंतों का उदय जो था राजा के द्वारा किया जाता था। जैसे अब राजा ने किसी को रखा तो वेतन की जगह पे अगर मान लो यार पैसा नहीं दे सकता मैं, ठीक है, अगर मैंने बोला कि भैया आपको इस वाले राज्य की सुरक्षा करनी है, मैं उसको सैलरी नहीं दे सकता, तो मैंने बोला चलो ठीक है, तुम क्या करना, टैक्स वसूल करके थोड़ा सा तुम रख लेना, थोड़ा सा मुझे दे देना, वेतन की जगह पे तुम जमीन रख लो। तो भूमि अनुदान में दिया जाता था। अगर कोई यज्ञ वज्ञ हो रहा है, ठीक है, ब्राह्मणों के द्वारा कोई खाना वाना करवाया जा रहा है, कोई पूजा पाठ कराया जा रहा है, तो उसमें भी ज़मीन तौर पे दान दिया जाता था, अनुदान के शुरुआत हो जाता है, नजराने के तौर पर दिया जाता था, ठीक है। और इनके अंदर में मेनली क्या रखा जाता था कि आप इन ज़मीनों का मालिकाना हक तो रहेगा आपके पास में, पर आप मेरी शर्तों को मानोगे और मेरे अधीन में कार्य करोगे, इस तरह से शर्तें होती थी, इसको माना जाता था। अब देखो राजनीतिक निर्णय इसका मेन परिणाम मिलता है, मतलब पॉलिटिकल इंटरेस्ट के बेसिस पे सामंतों का उदय होना शुरू हुआ, ठीक है। राजा और किसान के मध्य ग्रामीण समाज के अंदर में बिचौलियों की जो बिचौलिए बहुत ज़्यादा बढ़ गए। अब देखो ये जो भूमि दी जाती थी उस पर ये नहीं होता था कि आप इंडस्ट्री लगा लो, ठीक है, आपने रबड़ खाना खोल लिया, ऐसा कुछ कर लिया, ये नहीं होता था। मेन मोटिव क्या होता था, कृषि करना हमेशा से मेन मोटिव रहा गया सामंतवाद का, कि भैया उस पर कृषि करना है। तो पहले क्या होता था, कृषि का स्ट्रक्चर सामंतवाद से आप पहले की देखोगे तो राजा, ठीक है, राजा के द्वारा कोई भी रूल रेगुलेशन आया तो डायरेक्ट किसान के पास जाता था और किसान उस पर खेती करता था ज़मीन पे, चाहे राजा की ज़मीन हो चाहे किसान की ज़मीन हो, उस पर खेती करता था। पर अब राजा की क्या हुआ कि राजा ने बीच में क्या कर दिया, एक सामंतवाद ला दिया, ठीक है, सामंत को ला दिया जिसने ज़मीन का रक्षक के तौर पे आ गया, मालिकाना हक ज़मीन का उसके पास आ गया। तो अब राजा द्वारा अगर कोई फैसला लिया जाता है तो सबसे पहले सामंत से होकर गुजरता था, ठीक है, बिचौलिया की तरह सामंत काम करने लगा। अगर अनाज के ऊपर टैक्स चाहिए तो सामंत क्या करता था, किसान से वसूल करेगा और फिर वो आगे राजा को देगा, ठीक है। राजा ने बोला कि मैं दो परसेंट टैक्स लगाऊंगा तो सामंत ने आगे आठ परसेंट टैक्स लगाया, क्योंकि भैया प्रॉफिट तो उसे भी चाहिए ना। तो इस तरीके से यहाँ पे सामंत व्यवस्था काम करता है भारत के अंदर में। एक और इतिहासकार आते हैं आगे चल के, आर एस शर्मा करके, आर एस शर्मा, ठीक है, ये भारतीय सामंतवाद को कहते हैं कि इंडियन Feudalism जो है, इन्होंने बुक लिखी इंडियन Feudalism उन्नीस सौ चौंसठ, ठीक है, उन्नीस सौ चौंसठ में एक बुक लिखी इंडियन Feudalism करके। इस बुक बुक के अंदर में कहते हैं कि सामंतवाद का उदय का कारण क्या रहा, तो कहते हैं कि ये गुप्त साम्राज्य का जो पतन रहा, ठीक है, लंबी दूरी का जो व्यापार था उसके कारण से शहरीकरण का अवरोध हुआ, ठीक है, मुद्रा विनिमय ठप हुआ और परिणाम स्वरूप जो सामंती व्यवस्था का उदय हुआ, ये सारे रीजन मानते हैं। जैसे मान लो ये कहते हैं कि जितने भी गुप्त साम्राज्य थे या जो अलग अलग साम्राज्य थे, चाहे मौर्य साम्राज्य थे, जैसे ही ये साम्राज्य का पतन होना शुरू हुआ उसके साथ में क्या हुआ कि लंबी दूरी के जो व्यापार होते थे ना, बाहर तक जाते थे, वो बंद होने शुरू हो गए। शहरीकरण अवरुद्ध हुआ, जो शहरीकरण विकास कर रहा था वो रुक गया। इन सब कारणों के कारण से मुद्रा के अंदर में क्या हुआ, बहुत ज़्यादा विनिमय ठप पड़ गया, जो लेन देन हो जाती थी ना मुद्रा में की जाती थी, वो पूरी तरह से बंद हो गया। इन सब कारण के कारण से, ठीक है, यहाँ पे सामंतवाद का उदय होता है, क्योंकि राजा के पास कोई सोर्स नहीं बनता कि यार अब कैसे अर्निंग की जाए, कैसे राज्य को चलाया जाए, तो उसके बेसिस पे सामंतों का उदय किया गया। अब सामंतों का क्या होता था, राजा ने उनके ऊपर जिम्मेदारी दे दी भाई कि आपको इतना टैक्स भरना ही भरना है। अब किसान के पास राजा जा रहा है लेने के लिए तो किसान का हुआ ही नहीं है कहाँ से दे, पर अब राजा क्या करता था, सामंतों को डराता था भाई कि आपको तो देना पड़ेगा, कहीं से भी दो, ठीक है, इस तरह से चीज़ें होती थी। और राजा ने देखा कि यार अब ये जो सेना का रख रखाव है वो सारा मेरे मत्थे ही पड़ रहा है, अब उसको देता हूँ तो फ़ायदा ये है कि वो आधा टेंशन उसके पास आ जाएगा, तो दोनों मिल बांट के चला सकते हैं। तो ये भी एक रीज़न रहा जहाँ पे सामंतों का उदय होते दिखता है, ठीक है। यहाँ पर नॉर्मली क्या रहता है, भूमि पर प्राप्त जो मतलब मतलब जो अधिकार मिलते थे पूरी तरह से अधिकार मिल जाता था सामंतों को, ठीक है। निवासियों पर न्याय और प्रशासनिक अधिकार मिलता था, जो भी उस क्षेत्र में निवासी रहता था उसके ऊपर में न्याय करने का अधिकार मिल जाता था, ठीक है। सत्ता का विकेंद्रीकरण होता चला गया, सत्ता का पूरी मतलब अलग अलग केंद्र में बढ़ता चला गया, ठीक है। भूमि पर अधिकारों का वितरण हो गया, जो जमीन पर अधिकार होते थे राजा का भी है, सामंत का भी अलग अलग तरह से अधिकार बढ़ता चला गया। इसका जो पूरा जो असर देखने के लिए मिलता है कृषक के ऊपर मिलता है, दासों के ऊपर मिलता है, बलपूर्वक श्रम करवाया जाने लगा किसानों से थ्रू या दासों के थ्रू। नगरों का पतन होना शुरू हो जाता है, मुद्रा ह्रास होती है, जो पैसा होता है वो गिरता है। यहाँ पे ये मेन रीज़न यहाँ पे का परिणाम के तौर पे देखते हैं हम, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों ये पूरा हमारा भारतीय सामंतवाद है। इसके अंदर में एक और इतिहासकार आते हैं हरबंस मुखिया करके, 1971 में उनकी विचारधारा आती है, हरबंस मुखिया करके इतिहासकार हैं। ये कहते हैं कि भारतीय सामंतवाद क्या है, गंभीर प्रश्न खड़ा करता है भारतीय सामंतवाद के ऊपर में, और ये आर एस शर्मा की आलोचना करते हैं कि जो सामंतवाद के समर्थक थे। ये कहते हैं कि वास्तविक रूप से क्या भारत के अंदर में सामंतवाद है, रियलिटी में क्या भारत के अंदर में सामंतवाद एग्जिट करता है, ये यहाँ पे क्वेश्चन करते हैं कौन, तो हरबंस मुखिया, ठीक है। उन्होंने कब आए थे, तो एक मार्क्सवादी विचारक थे, 1971 में इनका आगमन हुआ था भारत के अंदर में, ठीक है, मतलब इस विचारधारा को डिफेंड करने के लिए। ये कहते हैं कि उत्पादन में वृद्धि, बाजार में विस्तार द्वारा सार्वभौमिकता व्यवस्था के रूप में, मतलब ये सब कुछ संभव है। मान लिया कि चलो भैया उत्पादन बहुत ज़्यादा हो रहा है, ठीक है, बाजार का विस्तार भी हो रहा है, ये सब कुछ एक ओके है, पर सामंतवाद अलग अलग जगह पर अलग अलग स्वरूप में था। ब्रिटेन के अंदर में अलग स्वरूप में था, फ्रांस के अंदर में अलग स्वरूप में था, तो आप कैसे कह सकते हो कि वही सामंतवादी व्यवस्था भारत के अंदर में आ गई? क्या पता ही कोई और दूसरी व्यवस्था हो, ठीक है, वो सेम व्यवस्था नहीं हो सकती है। ये ये हम बोलते हैं कि एक ही जैसा सेम परिभाषा देना, मतलब उसको डिफाइन करना कि भारतीय सामंतवाद का परिभाषा ये है, डिफाइन करना बहुत मुश्किल है, ये ये मानते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अगर मैं इसका उदय और विकास का कारण देखूँ कि किस तरह से उदय हुआ, तो राजनीतिक परिस्थितियां जो रही, ठीक है, जिस तरह से शहरों का पतन हो रहा था, ग्रामों का पतन हो रहा था, ठीक है, शहरों का पतन के कारण से राजनीतिक परिस्थितियां जो बनती है उसके कारण से सामंतवाद का उदय होता है। धर्म विजय की अवधारणा, ठीक है, जैसे दान वान देना होने लगा, जैसे जो भी किसान थे उनको दा, वो दान देने लगे, जैसे यज्ञ करवाते थे जो भी क्षत्रिय थे, वो ब्राह्मणों को दान देते थे, ठीक है। तो उन दानों को ब्राह्मण अब कितना रखेगा, जितना रख रहा है तो चलो वो भी आगे चल के सामंत बन गया, या उसने आगे किसी को बेच दिया, तो वो उस तरह से सामंतों का उदय होना शुरू हुआ। सामाजिक आर्थिक कारण, जो संपन्न वर्ग था वो उसका उदय होना, ठीक है। एक राजा, राजा के बाद एक तरह का संपन्न वर्ग उदय हुआ जो कैपेबल था चीज़ों को खरीदने, परचेज करने में, बेचने में, तो उसके कारण से, संपन्न वर्ग के कारण से भी सामंतों का उदय हुआ, ठीक है। और चौथा यहाँ पे रीज़न एक और बता सकते हैं उदय का कारण, यहाँ पर भूमि और ग्राम का दान, ठीक है, प्रचलन बहुत ज़्यादा प्रचलन में आ गया, एकदम ट्रेंडिंग में आ गया कि भैया ज़मीन का दान देना है, ठीक है, जिसके कारण से भी यहाँ पे होता है सामंतवाद का उदय। आप भी अगर अपने घर में कई बार डिस्कस करोगे ना कि पापा किस तरह से, तो बताएंगे आपके दादा ने ये ज़मीन उसको दान दे दी, इसके आपके दादा के दादा ने ये वाली ज़मीन हमारी थी उसको दान दे दी। मेरे घर में तो अक्सर होता है, आप अपना बताना कमेंट करके आपके घर की क्या स्थिति रही है। मेरे घर में अक्सर होता है कि पापा बताते हैं कि यार वो जो ज़मीन थी हमारी थी। मैं पूछता हूँ हमारी थी मतलब क्या आपने बेच दी? कहते नहीं मैंने बेची नहीं, पापा ने ना उनको दे दी, ऐसी ऐसी कैसे दे दी? तो ये चीज़ें सामंतवाद से रिलेटेड है, जहाँ पे भूमिदान बहुत बड़ा सामंतवाद का रीज़न माना गया, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वाला टॉपिक ऐसे ही था, आपको यहाँ पर पूरा जो मैंने बताया है आप डिफाइन कर सकते हो किस किस तरह से पूरा चरण रहा भारत के अंदर में सामंतवाद का, वो आप बता सकते हो, नंबर अच्छा मिल जाएगा। और टॉपिक नंबर एट जो आएगा अभी कुछ देर में मैं डालने की कोशिश करूँगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है, वीडियो समझ में आ रहा है तो कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, अपना रिस्पॉन्स दीजिए जिसके हिसाब से मुझे पता चले कि समझ में आ रहा है, ठीक है। फिर मैं आगे और भी वर्क करके अच्छे से मेहनत करके आपके लिए वीडियो डाल सकूँ। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.